आपको कुशन है मीना वेंट तो बैंक तो विद्रो रूपीज 2,000 शी आग्ड कैशियर तो गीव रूपीज 50 और रूपीज 100 अनली मीना गॉट रूपीज 25 इन और तो सबसे पहले आपको देखना है क्या हो रहा है इसमें क्या हो रहा है मीना कहां पर गई है बैंक फॉर 2,000 रूपीज उसको विड्रो करना है उसने कहा मुझे सिर्फ दो ही नोट चीए तो 50 और 100 तो 50 रूपीज नोट नोट्स आपके कैसे हैं 50 रूपीज के एंड रूपीज 100 ठीक है तो अब क्या है देखो इसने क्या कहा और क्या मिना इसको तो सबसे पहले आपका फर्स्ट इक्वेशन क्या होगा फर्स्ट इक्वेशन होगा कि टोटल मनी उसने कितना रिसीव किया 2,000 तो अब हमने क्या किया सपोज उसने जो 50 रूपीज के नोट थे उसको एक्स मिले और रूपीज 100 उसको य मिले तो एक्स और य नो तो इन 2,000 रूपीज 50 इन्टो नंबर अफ नोट गिस यू सम अमाउंट कुछ अमाउंट देगा and 100 इन्टो य नंबर अफ नोट्स अफ य विल गिव यू सम अमाउंट all together they will give you 2,000 रूपीज अना तो आपका एक्वेशन कैसे आएगा 50 इन्टो एक्स is 50X plus 100 इन्टो य इस 100Y that is equal to 2,000 ठीक है यह आपका फर्स्ट एक्वेशन हो गया सेकर्ड इक्वेशन में देखो उसने क्या कहा है कि नोट्स 50 रूपीज अन्डर रूपीज के जो नोट्स है all together they will be 25 he got not रूपीज 25 25 इन्ट ठीक है that means दोनों के जो नोट्स है वो उसके 25 था तो 50 रूपीज के कितने थे एक्स तो आपका आगया एक्स प्लस वाई that is equal to 25 तो यह आपका second equation हो गया now first equation में देखो आपका क्या हो रहा है 50 is common तो हम क्या करेंगे just we will divide by 50 तो अब आपका equation क्या आजाएगा देखो 0 में 0 गया and 40 तो आपका equation आगया 40 is equal to x plus 2y now इसको eliminate करना है तो देखो x ही same है आपका तो हम इसको eliminate कर सकते हैं just subtract करना है आपको तो subtract means आपको एक साइन चेंज करना है तो हमने साइन चेंज कर दिया minus minus and minus तो आप देखो 25 minus 40 is minus 15 that is equal to x minus x get cancelled y minus 2y is minus y तो minus and minus get cancelled तो आपका आगया y is equal to 15 that means 100 rupees के note उसके पास में कितने थे 50 है तो x कितना हो गया 10 है तो यह value हम डाल देते हैं first वाले में यह आपका यह वाले में है तो आपको कितना आ जाएगा देखो x plus 15 that is equal to 25 तो x is equal to 25 minus 15 तो that is equal to 10 तो 50 रुपीस के note कितने थे 10 थे और 100 रुपीस के note कितने थे 150 sorry 15 तो कितने हो गया total 25 25 नोट्स हो गया आपका first equation clear हो गया है ना now multiply कर लो 50 के साथ 50 into y 100 into y that means 1500 हो गया 50 into 10 is 500 तो 1500 plus 500 gives you 2000 रुपीस इस तरह से आपको इसको करना है ुपीस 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 C ellas ुपीस